Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिज़ाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही आसान है ये डिज़ाइन बनाने में। इस डिज़ाइन को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं, Cardigan में, जैकेट में। आप चाहें तो इसको फ्रॉक में डालिए नीचे घेर में, या आप इसका कैप बनाइए, मफलर बनाइए, या शॉल में भी आप इसको बना सकती हैं। तो आप जहाँ चाहें इसको अप्लाई कर सकती हैं। राइट साइड है देखिए इस पैटर्न का इस तरीके से, और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें 12 के मल्टीपल फंदे चाहिए। 12 plus twelve plus twelve plus five extra हमारी ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए ये 5 और ये 7 लेके ये 12 का एक सेट है, तो यही 12 12 12 करेंगे प्लस 5 एक्स्ट्रा हमारी ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी और 10 सिलाइयों में हमारी ये डिज़ाइन बनके तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने 12 फंदे लिए हैं एक डिज़ाइन के लिए, प्लस 5 एक्स्ट्रा कर लिया है। आपको जिस प्रोजेक्ट में बनाना हो उस हिसाब से आप फंदे सेट कर लीजिए और फर्स्ट रो से हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे। आप चाहें तो बिल्कुल स्टार्टिंग से इस पैटर्न को बनाना स्टार्ट कर सकती हैं बिना बॉर्डर के, या आप चाहें तो बॉर्डर के बाद भी इसको बना सकती हैं। तो फर्स्ट रो राइट साइड से हम स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पहला फंदा उल्टा, मतलब पांच फंदे हम उल्टे बनाएंगे। तो अभी फर्स्ट रो है तो पहला फंदा मैंने उल्टा बना लिया है, आगे से हम इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। ये हो गया एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे हमारे उल्टे हो गए। अब हम यार्न ओवर करेंगे और इसके बाद हम दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो। सात फंदे हमारे हैं। तो देखिए दो उल्टा हमने बना लिया, दो उल्टा बाद में बनाएंगे और ये जो तीन उल्टे बीच के फंदे हैं इनको हम एक संग उल्टा ही बनाएंगे। तो तीन फंदे का एक फंदा करेंगे, इसीलिए हमने स्टार्टिंग में यार्न ओवर किया है, जिससे कि हमारा जो फंदा यहाँ पे घट रहा है यहाँ पे बढ़ के मैनेज हो जाए, फंदे बराबर रहें। तो यहाँ पे देखिए इसको तीन का एक कर देंगे और फिर से दो फंदे उल्टे बनाएंगे और यार्न ओवर करेंगे। इन्हीं बारह फंदों को हमको रिपीट करते जाना है, हमारा पैटर्न बन जाएगा। तो लास्ट वाला पांच फंदा भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार और पांचवा फंदा जो है उसको हम बैक साइड से करके सीधा बना देंगे।
रॉन्ग साइड से हर बार हमारी उल्टी सिलाई जाएगी, यानी कि पूरा उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से हमें कुछ नहीं करना है। तो जितने भी फंदे हमारे हैं सारे फंदों को हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बनाएंगे और लास्ट फंदे को हम सीधा बना देंगे। ये देखिए हमारा जो यार्न ओवर वाला फंदा है, अब ये जाली बन जाएगा, तो इसको भी हम उल्टा ही बनाएंगे। यहाँ पे देखिए इस तरीके से सारे फंदे उल्टे ही बनेंगे। देखिए ये यार्न ओवर जो हमने स्टार्टिंग में किया था इसको भी, तो ये हमारी दूसरी सिलाई यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। लास्ट वाले फंदे को हम इस तरीके से सीधा बनाएंगे। थर्ड रो, थर्ड रो में पहला फंदा अब हम उतार लेंगे। टोटल पांच फंदे उल्टे हमको बनाने हैं, तो पहला फंदा हमने उतार लिया बिना बुने। देखिए इसको लेते हुए हम पांच बनाएंगे, तो दो, तीन, चार और ये पांच। अब ऊन पीछे करेंगे। ये जो हमने जाली बनाया था पिछली बार यार्न ओवर करके, इस वाले फंदे को अब हम सीधा बनाएंगे। इसके बाद ऊन अपनी तरफ करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब यहाँ पे बीच के तीन फंदों को एक साथ बनाएंगे, यानी कि तीन का एक करेंगे। तो ये यहाँ पे देखिए तीन का एक, जहाँ हमने पहले तीन का एक किया था जस्ट उसी के ऊपर हमने फिर से तीन का एक किया है और एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब ऊन पीछे करके यार्न ओवर करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। तो ये देखिए ये फिर से हमारे बारह फंदे हो गए, दो, चार, छः, आठ, दस और ये बारह। इन्हीं बारह फंदों को हमको रिपीट करना है राइट साइड में। लास्ट में हम फिर से जो हमारे ये पांच फंदे हैं, तो एक, दो, तीन, चार और लास्ट वाले फंदे को हम सीधा बनाएंगे। ये लास्ट वाला फंदा मैं पैटर्न में कर रही हूँ, बीच वाला जो ये है ये सारे फंदे उल्टे उल्टे ही बनेंगे और ये जो किनारों के फंदे हमारे लास्ट के हैं इनको ही बस हम सीधा बनाएंगे, बाकी बीच वाले फंदे पांच उल्टे ही हमारे बनेंगे और रॉन्ग साइड से सारे फंदे उल्टे बनेंगे। तो इस तरीके से देखिए हमारा ये पैटर्न है। मैं बस एक सेट लेके आपको डिजाइन बता, बता रही हूँ, इसलिए मैंने दोनों किनारों पे फंदे उतारे हैं। आपको अगर पूरा पैटर्न बनाना है तो आप बीच के फंदों को सिर्फ उल्टा बनाइएगा। चौथी सिलाई रॉन्ग साइड से फिर से सारे फंदे हमको उल्टे ही बनाने हैं, तो सारा सिलाई जो है उल्टी बुनाई से कंप्लीट करेंगे। चौथी सिलाई हमारी रॉन्ग साइड से, देखिए ये जो जाली है यार्न ओवर करके इसको भी हमने उल्टा बनाया है, सारे फंदे उल्टे। तो ये हमारी चार सिलाई यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। देखिए लास्ट वाला फंदा सीधा।
फिफ्थ रो राइट साइड से अब ये जो पांच फंदे हैं तो इनको हमने उल्टा ही बनाना है। पहला फंदा मैंने उतार लिया है, ये देखिए पांच फंदे। फिर ऊन पीछे करेंगे। पिछली बार हमने जो एक सीधा बनाया था वो, और इस बार जो हमने यार्न ओवर किया था इसके पहले वो, दोनों को हम सीधा बनाएंगे। ऊन अपनी तरफ करेंगे और यार्न ओवर करके तीन का एक एक बार फिर से लास्ट टाइम करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से। फिर ऊन पीछे करेंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए ये बारह फंदे, इन्हीं को रिपीट करना है, यही हमारा रिपीट पैटर्न है। फिर ऊन अपनी तरफ करेंगे और लास्ट के पांच फंदों को हम उल्टा बनाएंगे। तो ये चार फंदे उल्टे हो गए और लास्ट वाला फंदा मैं सीधा बना रही हूँ, आप चाहें तो इसको उल्टा भी बना सकती हैं। छठवीं सिलाई रॉन्ग साइड से फिर से पूरा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। तो इसको फिर से पूरा उल्टा बना लेते हैं। सारे फंदे उल्टे। रॉन्ग साइड से हर बारी हमको उल्टा ही बनाना है। लास्ट वाला फंदा सीधा। अब यहाँ पे हमारी पैटर्न के जो ये फंदे थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब जो सारे फंदे बीच के ये सात फंदे हैं इनको हम सीधा बनाएंगे। तो अब सातवीं सिलाई हमारी राइट साइड से जो है देखिए, तो पहला फंदा उतार लिया, दो तीन चार और ये पांच, ये हमारे उल्टे फंदे। ऊन पीछे करेंगे और सात फंदे सीधे बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। देखिए ये फिर से हमारे बारह फंदे हो गए, इन्हीं को हम रिपीट करेंगे और लास्ट में हम चार उल्टा करके लास्ट वाला फंदा सीधा, यानी पांच फंदे उल्टे। जी आठवीं सिलाई पूरी उल्टी बनेगी, तो इसको फिर से हम उल्टा बना लेते हैं। तो मैं कोई सिलाई स्किप नहीं कर रही हूँ जिससे कि डिज़ाइन आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो ये इस तरीके से रॉन्ग साइड से सारी सिलाई हम उल्टा बना के ही कंप्लीट करेंगे हर बार। ये देखिए आठ सिलाई हमारी हो गई। अब नौवीं सिलाई यानी कि नाइन्थ रो फिर से पांच फंदे उल्टे, तो दो तीन चार पाँच और ये जो सात फंदे हमने सीधे बनाए थे एक बार फिर से सीधा, एक दो तीन चार पाँच छ सात।
इन्हीं बारह फंदों को रिपीट करेंगे। नाइन्थ रो है राइट साइड से और लास्ट में पांच फंदे उल्टे, तो दो, तीन, चार और लास्ट वाला फंदा सीधा। और अब ये है दसवीं सिलाई, तो ये हमारा फाइनल हो जाएगा यहाँ पे दस सिलाई का डिजाइन। सभी फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे, लास्ट वाला फंदा सीधा। तो देखिए अब इन्हीं दस सिलाइयों को हम रिपीट करेंगे तो हमारा ये पैटर्न एक के ऊपर एक बनता चला जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ से फर्स्ट रो फिर से स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए पांच फंदे हमारे उल्टे। अब यहाँ पे यार्न ओवर करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, तीन फंदे का एक फंदा करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और लास्ट के ये पांच फंदे हमारे एक, दो, तीन, चार और लास्ट वाला ये पांच। रॉन्ग साइड से फिर से पूरा उल्टा उल्टा। तो इस तरीके से एक के ऊपर एक हमारी ये डिजाइन बनती चली जाएगी। तो बहुत आसान है। इन्हीं दस सिलाइयों को हम रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए यहाँ से फिर ये हमारा नया पैटर्न शुरू हो जाएगा, फिर यहाँ पे दस सिलाई कंप्लीट, फिर से यहाँ से हम पहली सिलाई से रिपीट करेंगे। तो इस तरीके से हमारा पैटर्न बनके तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।